नमस्कार दोस्तो मैं डॉक्टर संदीप दोस्तो हाजरूं आपके सामने अपनी नहीं वीडियो के साथ है तो दोस्तो पिछली वीडियो में आपने देखा कि हम एक शिगर पतन नमर्दी को धात्सव पंदोश को जड़ से खत्म करने के लिए बहुत ही शानदार बहुत ही पावरफुल माजून बना रहे हैं और लगबग सारी दवायों को हमने अच्छा से कूट पीस के पावडर बना लिया है और अब आगे का प्रोसेश दोस्तो चालू है आगे अब माजून उससे कैसे बनाना है वो सारी चीज हम आपको बताने वाले हैं जो भाई बंदू इंट्रस्टेर हैं वो इस चीज को दे देखें ताकि आपको सारी चीजें समझ में आएं तो दोस्तों यह देखें यह हमारा शहद है और यह हमने थोड़ा थोड़ा इसे गर्म कर लिया है जब भी माजून बनाते हैं तो शहद को थोड़ा सा गर्म करना जरूरी होता है इससे क्या होता है शहद के इंदर थोड़ होते हैं दोस्तों यह शहद आप देखें कितना शांदार शहद यह छोटी मदु मखी का शहद है कि और अब इसमें दोस्तों हम अपने माजून का समान जो हमारे पास था वो डालेंगे उससे पहले रहें बड़का दूद यह आप देखें बड़का दूद यह हमने शहद में डाल दिया है बस दोस्तों ध्यान यह रखना है कि ज़्यादा गर्म ना हो शहद ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए यह दोस्तों हमारा जो मतेरियल था जड़ी बूटियाँ चले मकाने उरे परे सारी चीजे अब हमें इसे सब को मिक्स कर लेना अच्छे से और गैस हम कर देंगे एक बार बंद गैस हमने मिक्स कर रहे हैं जब यह हमारा सारा मतेरियल मिक्स हो जाएगा तो उसके बाद हम यह माजून डिबों में टैक कर देंगे और जिस भी भाई बंदू को यह माजून मंगवाना हो वो हमसे मंगवा सकता है और किसी भाई बंदू को इस माजून के बारे में जानकारी लेनी हो तो वो इसकी जानकारी भी हमसे ले सकते हैं अगर कोई चीज समझ में नहीं आई हो त इस नंबर पर आप हमें कॉंटेक्ट करके पोच सकते हैं धन्यवाद